ओके, सो अब इन रूम्स में हमें इलेक्ट्रॉन्स को फिल करना है। तो सबसे पहले अगर मैं सोडियम की बात करूँ तो सोडियम में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? 11 इलेक्ट्रॉन्स हैं। अभी मैंने सोडियम के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं करी है, तो जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होंगे उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे। तो मैं फिल करना शुरू करूँगी। पहले अपार्टमेंट में अवेलेबिलिटी सिर्फ 2 है, हमारे पास 11 इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो पहले मैं सिर्फ 2 फिल कर सकती हूँ। फिर अगले में कितने फिल करूँगी? 8। फिर एम में कितने फिल करूँगी? सिर्फ और सिर्फ 1। कितने होंगे टोटल? 11। ये होती है electronic configuration. अब हमें समझनी है valency का कॉन्सेप्ट। अब जो आखिरी शेल होता है जिसमें इलेक्ट्रॉन होता है, इसे हम कहते हैं वैलेंस शेल। क्या कहते हैं हम इसे? Valence shell. हर कोई अपनी लाइफ में सेटिस्फाई होना चाहता है। वैसे ही ये सोडियम का एटम, इसके आखिरी शेल में क्या है? सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन है। आ कितने सकते हैं? 8, मतलब अभी 7 इलेक्ट्रॉन्स और आ सकते हैं, ठीक है। और या तो फिर एक, अब सबको क्या चाहिए ना कि ये सारे शेल में या तो इलेक्ट्रॉन्स भर जाए और इतने ही भरे कि सारे अपार्टमेंट में उतने ही होने चाहिए जितने अवेलेबिलिटी है। समझ आया? अगर मैं कहूँ कि मुझे इसको सेटिस्फाई करने के लिए, मतलब इस पूरे इलेक्ट्रॉन को एम शेल में भरने के लिए टोटल 8 चाहिए थे। अब या तो मैं बोलूँ कि 7 इलेक्ट्रॉन और लेकर आओ, या मैं कहूँ कि एक इलेक्ट्रॉन हटा दो, तो क्या बन जाएगा? 2 प्लस 8 10। इसे क्या कहते हैं? Noble configuration. क्या कहते हैं? Noble configuration. Noble configuration कौन कौन सी होगी यहाँ पे हमारे पास? अगर मतलब मान लो ये फिल हो गए 2, ये 8 फिल हो गए, ये भी 8 फिल हो गया, मतलब पूरे में उतने ही रहें जितने होने चाहिए, तब उसे कहते हैं नोबल कॉन्फ़िगरेशन। ठीक है, सब किसी को नोबल कॉन्फ़िगरेशन अचीव करनी है। अब यहाँ पे वैलेंस शेल में क्या है? एक इलेक्ट्रॉन है। अगर मैं कहूँ कि मेरे पास न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अराउंड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब जो न्यूक्लियस के पास हमारे पास प्रोटॉन होता है उसके पास पॉजिटिव चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन के पास नेगेटिव चार्ज होता है। ये जो प्रोटॉन होता है ये इलेक्ट्रॉन, इनके बीच में अट्रैक्शन होगा क्योंकि अनलाइक अट्रैक्ट्स ईच अदर, तो इनके बीच में अट्रैक्शन की वजह से ये जो इलेक्ट्रॉन है ये कहीं बाहर नहीं एस्केप कर पाता है। बहुत जल्दी अगर आप एनर्जी देंगे तो एस्केप कर भी जाएगा या नहीं भी कर सकता है। तो यहाँ पे प्रोटॉन क्या कर रहा है, इस पे फोर्स एग्जर्ट कर रहा है। इन दोनों के बीच में पॉजिटिव और नेगेटिव, इन दोनों के बीच में क्या है हमारे पास, फोर्सेस हैं। ठीक है, अब मैं कहूँ कि मैं, मेरे पास एक रूम है जहाँ पे एक टीचर प्रेजेंट है। ठीक है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ कितने बच्चे हैं, यहाँ पे हमारे पास अगर मैं कहूँ कि सौ बच्चे हैं रूम में तो एक ही टीचर है, एक टीचर सौ बच्चों को नहीं संभाल पाएगा, नहीं संभाल पाएगा, ठीक है। मान लो कि अब यही सौ बच्चों के चालीस बच्चे हो गए एक रूम में, एक ही टीचर है, तो अब ये एक टीचर चालीस बच्चों को संभाल लेगा। मेरी बात पे आप स्टोरी पे ध्यान दीजिए, डेवलपमेंट हो रही है अभी स्टोरी की। अब कहूँ मैं, मान लो टीचर है, let's say teacher क्या है, न्यूक्लियस है। टीचर क्या है, न्यूक्लियस है। इसके अराउंड, इनके अराउंड क्या है, शेल्स हैं। और इलेक्ट्रॉन्स को मैंने इक्विवेलेंट कर दिया किसके, स्टूडेंट्स के। किसके, स्टूडेंट्स के। मान लो अभी रूम में मेरे पास, मान लो अभी मेरे पास रूम में एक स्टूडेंट है, ठीक है, एक स्टूडेंट है यानी एक इलेक्ट्रॉन है, और भी और भी स्टूडेंट्स है, तो मैं बना देती हूँ और भी स्टूडेंट्स, ठीक है। अब मान लो पहला स्टूडेंट उठा, टीचर के पास गया और उसने कहा कि मुझे वॉशरूम जाना है। टीचर ने भेज दिया, एक इलेक्ट्रॉन को भेज दिया। अब चार इलेक् पाँच इलेक्ट्रॉन्स बचे, पाँच इलेक्ट्रॉन्स बचे मेरे पास। अब क्या हुआ, दूसरे वाले इलेक्ट्रॉन या दूसरे वाले स्टूडेंट ने कहा कि मुझे भी बाहर जाना है। टीचर को गुस्सा आएगा पर मे भी थोड़ा हेजिटेंटली बाहर भेज देगा। कितने बचे अब, फोर इलेक्ट्रॉन्स बचे। थर्ड बन फिर से जाने लगे तो टीचर अब बहुत ज़्यादा हेजिटेंट हो जाएगा, ये भी बोलेगा कि मुझे बाहर जाना है, टीचर को गुस्सा आएगा, थप्पड़ लगा देगा। तो न्यूक्लियस क्या है मेरे पास, जैसे एक टीचर है वैसे एक न्यूक्लियस है। जैसे जैसे मान लो कि एक टीचर ज़्यादा ध्यान तब देगा ना स्टूडेंट्स पे जब स्टूडेंट्स कम हो क्लास में, तो वैसे ही न्यूक्लियस है, वैसे ही न्यूक्लियस है। न्यूक्लियस क्या करता है, इलेक्ट्रॉन्स को अपने साथ बाउंड करके रखता है, इलेक्ट्रॉन्स को अपने साथ बाउंड करके रखता है। तो न्यूक्लियस के अराउंड ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स बाहर नहीं जा सकते, ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स बाहर नहीं जा सकते, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसने क्या कर रखा है, एक बाउंड स्टेट में रखा है। क्या कर रहा है, एक बाउंड स्टेट में रखा हुआ है, क्योंकि ये फोर्स एग्जर्ट कर रहा है। तो अब मैं अगर सोडियम पे आऊँ, अब सोडियम क्या है, बड़ा प्यारा इंसान है। सोडियम क्या कर रहा है, और ऐसा अब देखो, एक सिनारियो ये था कि बाहर नहीं जा रहे हैं, एक सिनारियो ये है कि इसी क्लास में आके सौ बच्चे बैठे हैं, तो क्या एक टीचर सौ बच्चों को संभालेगा? नहीं संभाल पाएगा, नहीं संभाल पाएगा, एक टीचर सौ बच्चों को नहीं संभाल पाएगा। तो इस स्टोरी का मॉरल क्या हुआ मेरे पास, इस स्टोरी का मॉरल मेरे पास ये हुआ कि के एल एम, यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन है मेरे पास, यहाँ पे अब मेरे पास एट एट इस अपार्टमेंट में एट इलेक्ट्रॉन्स की जगह है। अब एम का कहना है कि मेरे अपार्टमेंट में या तो एट इलेक्ट्रॉन्स रहेंगे या तो या तो फिर बाहर जाओ, मुझे नहीं चाहिए, या तो एट ही रहेंगे या तो कोई भी नहीं रहेगा।
तो अब जो सोडियम है, अब इसके लिए क्या आसान होगा? एक इलेक्ट्रॉन है, अब या तो ये सात इलेक्ट्रॉन कहीं से ले आए, या तो एक इलेक्ट्रॉन किसी को दे दे या चला जाए दूसरा रूम जाके ढूंढे। तो यहाँ पे इजी क्या रहेगा सोडियम के लिए? ठीक है, तो अब सोडियम क्या चूज़ करेगा? सोडियम ये चूज़ करेगा कि वो अपना एक इलेक्ट्रॉन देके कहीं और चला जाए, कहीं और रहने चला जाए। ठीक है, तो यहाँ पे अब मेरे पास क्या होगा कि एक इलेक्ट्रॉन कहीं चला जाएगा। तो अब मेरे पास वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स थे? वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स थे? वन, आखिरी शेल जहाँ पे इलेक्ट्रॉन है। इसकी valency क्या हो जाएगी? valency वो होती है जितना या जितना इलेक्ट्रॉन्स ले सकते हैं या जितने इलेक्ट्रॉन्स दे सकते हैं। जितने इलेक्ट्रॉन्स ले सकते हैं, जितने इलेक्ट्रॉन्स दे सकते हैं, उसे क्या कहते हैं? valency. उससे क्या कहते हैं? valency. कौन डिसाइड करता है valency को? वैलेंस शेल डिसाइड करता है। वैलेंस शेल डिसाइड करता है। तो यहाँ पे मेरे पास सोडियम की valency क्या हो गई? वन। सोडियम की valency क्या हो गई? वन। मैं यहाँ पे नेक्स्ट एग्जाम्पल लेती हूँ। Let me erase everything, let me erase everything. Okay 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 okay. Chlorine, मैं बात करती हूँ क्लोरीन। क्लोरीन के मेरे पास एटॉमिक नंबर होता है सेवनटीन। एटॉमिक नंबर अभी मैंने कोई छेड़छाड़ नहीं की तो कितने होंगे? सेवन इलेक्ट्रॉन्स ही होंगे। इसका electronic configuration लिखने की कोशिश करो तो के एल एम एन, फाइन। पहले में कितने भर सकते हैं? टू। दूसरे में कितने भर सकते हैं? एट। एटीन हो गया और यहाँ पे सेवनटीन है, यहाँ कितने आ जाएंगे? सेवन। एम शेल का क्या कहना है कि या तो मेरे पास सारे के सारे एट इलेक्ट्रॉन्स हो या तो फिर कोई भी ना हो। तो एम शेल ने, एम शेल ने इलेक्ट्रॉन्स को बोला कि सात ही इलेक्ट्रॉन्स हो तो मुझे एक और बंदा लेकर आओ या सा, सातों के साथ बाहर चले जाओ। तो तुम बताओ कि किसके लिए क्या, क्या न्यूक्लियस जो टीचर है वो क्लासरूम से सत्रह बच्चे हैं, सत्रह बच्चों में से सात बच्चों को बाहर जाने देगा या एक बच्चों को अंदर आ, एक बच्चे को अंदर आने देगा? ऑब्वियसली एक बंदे को अंदर आने देगा। तो यहाँ क्या होगा, अब हमारा जो क्लोरीन है वो एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा। क्या करेगा? एक इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा। तो यहाँ पे हमारा वैलेंस शेल कौन हो गया? हमारा वैलेंस शेल ये होगा जहाँ पे आखिरी इलेक्ट्रॉन होता है। इस वैलेंस शेल की अगर मैं valency की बात करूँ तो मैंने पहले ही बोला जितना इलेक्ट्रॉन ले सकते हैं या जितना इलेक्ट्रॉन किसी को दे सकते हैं उसे valency कहते हैं। तो मेरे पास आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए और मेरे पास कितने हैं? सात इलेक्ट्रॉन्स। तो कितनी हुई यहाँ पे valency? वन। कितनी हुई? वन। इसके लिए क्या फीजिबल है कि ये एक इलेक्ट्रॉन ले ले, एक इलेक्ट्रॉन ले ले।
ऑल राइट, तो यहाँ पे अभी हमारा टॉपिक ख़त्म होता है। आगे हम एक और न्यू टॉपिक के साथ आपके साथ I I make another video for the next lecture. Bye bye.